हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कक्षा तीन की हिंदी की worksheet नंबर 96 ए करेंगे। डेट है इसकी 25 अक्टूबर 2021। ये worksheet आपके पाठ्य पुस्तक रिमझिम के पाठ सर्दी आई से ली गई है, जो कि एक कविता है। सर्दी आई कविता की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एनिमेटेड है तो आपको बहुत मज़ा आएगा और worksheet करने में भी आसानी रहेगी, इसीलिए सर्दी आई कविता को ज़रूर देखिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। तो शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे, ठीक है। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर सॉल्यूशन के साथ, एक्सप्लेनेशन के साथ हम लोग worksheet की वीडियोस लाते रहते हैं। तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा और बेल आइकन को ऑन करके रखिएगा, ठीक है ना। तो चलिए बच्चों, पिछले कार्यपत्रिका में हमने कविता सर्दी आई को बहुत ही उत्साह के साथ गाया, साथ ही कविता से जुड़े कुछ प्रश्नों के उत्तर भी लिखे थे। आइए अब कविता की इस पंक्ति को फिर से बोलकर पढ़ते हैं। सो कौन सी पंक्ति है यहाँ पर देखो, सर्दी आई ठंड की पहने वर्दी आई, सबने लादे ढेर से कपड़े, चाहे दुबले चाहे तगड़े, दौड़ रहे हैं हाफ रहे हैं। सो उपरोक्त वाक्यों में गहरे रंग के शब्दों से किसी न किसी काम के करने या होने का पता चल रहा है, जैसे पहने, लादे, दौड़, हाफ, तो ये सारे क्या हो रहे हैं, काम हो रहे हैं इनमें, है ना। तो ऐसे शब्द जिनसे किसी काम के करने या होने का पता चलता है, क्रिया शब्द कहलाते हैं। अगर आपको अच्छे से समझ नहीं आया तो यहाँ मैं आपको समझाती हूँ। रीना, बहुत सिंपल वाक्य में समझाऊंगी। रीना दौड़ रही है, ये मैं ले लेती हूँ, ठीक है। रीना दौड़ रही है। सो इसमें क्या है, रीना क्या कर रही है, कुछ काम कर रही है, क्या कर रही है, दौड़ रही है। तो यहाँ तो दौड़ है ना, ये आपका क्रिया शब्द है, ठीक है। तो किसी भी काम के होने का बोध जिस वाक्य में होता है वो क्रिया शब्द होता है। राजू, आ, जैसे हम कुछ भी लिख सकते हैं, गा रहा है, गाना गा रहा है, राजू गाना गा रहा है। सो इसमें देखो क्या कर रहा है वो, गाना गा रहा है। सो यहाँ गाना गा रहा है, सो ये जो गा है वो क्या हो जाएगा, क्रिया शब्द हो जाएगा। मतलब जिस वाक्य में हमें कुछ भी करने का बोध हो कि कोई काम हो रहा है तो वो क्रिया शब्द हो जाता है। अब आपका प्रश्न एक है, बच्चों अपना काम स्वयं करना बहुत अच्छी आदत है। आप भी तो बहुत से काम करते हैं, जैसे हाथ धोना, भोजन करना, कपड़े बदलना, जूते पहनना आदि, ठीक है। तो नीचे दर्शाए गए चित्र को ध्यान से देखकर लिखिए कि इसमें कौन-कौन से काम या क्रिया हो रही है। सो यहाँ पर लड़की झूला झूल रही है, बच्चे एक दूसरे के साथ खेल रहे हैं, तितलियाँ उड़ रही हैं, पक्षी उड़ रहे हैं। सो आप लिख सकते हैं, पहला पक्षी उड़ रहे हैं, दूसरा बच्चे खेल रहे हैं, तीसरा बत्तखें तैर रही हैं, चौथा एक लड़की झूल रही है। तो इस तरीके से चार वाक्य आप यहाँ कंप्लीट कर सकते हैं। फिर है आपका, बच्चों हमने देखा कि पाठ में बहुत से काम क्रिया हो रहे हैं, जैसे पहनना, दौड़ना, छिपना आदि। आइए ऐसे ही कुछ अन्य काम वाले शब्दों अर्थात क्रिया शब्दों पर सही का निशान लगाते हैं।
सो नाचना नाचना एक क्रिया शब्द है, टिक लगाएँगे। किताब कोई क्रिया शब्द नहीं है, उड़ना क्रिया शब्द है, कोई काम हो रहा है। सोहन नहीं, ये तो किसी का नाम है। लिखना कोई काम हो रहा है, क्रिया शब्द है। सो इन पे आप लोग टिक लगा लेंगे, नाचना, उड़ना और लिखना। फिर अगला है आपका आओ बातचीत करें। इस प्रश्न को करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, कोडिंग आप सभी को पता होगा। कोडिंग नहीं तो आपको ऐप बनाना पता ही होगा कि ऐप क्या होता है। सो अगर आप अपना ऐप फ्री में बनाना चाहते हैं तो छोटे बच्चों के लिए हमने एक वीडियो बनाई है कि छोटे बच्चे कैसे शुरुआत करें, कोडिंग बिना सीखे ऐप कैसे बनाएं, धीरे धीरे जिससे आपको कोडिंग सीखना भी आ जाएगा। सो इस जो है वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, उस वीडियो में कोडिंग के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन दी गई है, ऐप कैसे बनाएं छोटे बच्चों के लिए बेसिकली वो वीडियो बनाई गई है जिससे आप भी कोडिंग करना सीख सकते हैं। तो चलिए अब अगला प्रश्न है आपका, आओ बातचीत करें। इसमें ये लोग आपस में क्या बातचीत कर रहे हैं आपको कल्पना कर कर लिखना है। जैसे ये पूछ रहा होगा आप इतना काम क्यों करती हो, तो इसमें आपको संवाद करवाना है कि आपस में क्या बातचीत कर रहे हैं। तो ये पूछ रहे होंगे आप इतना काम क्यों करती हो, तो ये बोल रही होंगी मैं ये काम थोड़ी ही है, गेहूं ही तो पीस रही हूँ। तो इस तरीके से जो है आप यहाँ पर इनकी आपस में बातचीत करवा सकते हैं। यहीं पर आज की कार्यपत्रिका समाप्त होती है। आशा करती हूँ समझ आई होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।